नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हो द बेस्ट gardening चैनल। और ऐसा आपके साथ भी बहुत सारे बार हुआ होगा कि आपने प्लांट्स खरीद के घर में ले आए हो, उसके बाद उसका अच्छी तरह से देखभाल करते हो, उसको ठीक तरह से पानी देते हो, उसको जो है फर्टिलाइज़ भी करते हो, लेकिन कुछ कारण की वजह से जो आपका प्लांट का ग्रोथ आपके मुताबिक नहीं हो रहा है। तो प्लांट का ग्रोथ क्यों नहीं होता है, मेन क्या प्रॉब्लम रहता है, तो उसके ऊपर ही आज का फुल वीडियो होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, बुरा लगे तो डिसलाइक, और अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना चैनल को लाल बटन दबा के। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों आपके प्लांट का भी अगर ग्रोथ नहीं होता ठीक तरह से तो उसका सबसे पहला जो चीज़ आपको चेक करना है उसका रूट, ठीक है ना। तो ये जो फिलोडेंड्रॉन आप देख रहे हो, ये इसका एक पत्ता ऐसे येलो भी हो चुका है। तो आप इसका रूट अगर देखोगे तो पूरा रूट जो था वो पूरा जो है टब को ले लिया था, मतलब इन अंदर जो पॉटिंग मिक्स था उसमें कुछ रहा बचा ही नहीं इसको देने के लिए, प्लांट के ग्रोथ के लिए। तो आप देख सकते हो पूरा रूट जो है पूरा टब का शेप ले चुका है। तो ऐसा होगा तो प्लांट का कभी भी ग्रोथ नहीं होगा ठीक तरह से, क्योंकि रूट को बढ़ने का कोई अब जगह ही नहीं है। रूट जब तक नहीं बढ़ेगा, रूट स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, प्लांट का भी ग्रोथ ठीक तरह से नहीं होगा। तो इसको मैं इस आप रिपोर्टिंग करूँगा, एक बड़े टब में दूँगा, तब जाके इसका फिर से नया ग्रोथ चालू हो जाएगा, रूट फिर से नए नए रूट आने लगेंगे। और पॉटिंग मिक्स जितना अच्छा दूँगा उसके वजह से प्लांट का ग्रोथ उतना अच्छा होता रहेगा। तो ठीक है ना, तो सबसे पहले चेक करना है आपको रूट को। अब दोस्तों दूसरे नंबर पे आता है कि आपने पॉट का साइज़ कैसा दिया है। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान पे रखना, कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिसका रूट बाउंड नहीं होगा लेकिन वो ग्रोथ लेना बंद कर देता है, जैसे ferns टाइप के जो प्लांट है उस प्लांट में, क्योंकि ये जो प्लांट है ये अपने जो रूट्स है उतना ज़्यादा उसको फैलाता नहीं है, इसका रूट्स धीरे धीरे बढ़ता है, लेकिन ये जो है पॉटिंग मिक्स से बहुत जल्दी जो है जो पोषक तत्व है, जो न्यूट्रिएंट्स विटामिन मिनरल्स है वो एब्जॉर्ब कर लेता है। इसके वजह से इसका फर्टिलाइजिंग शेड्यूल आप दूसरे indoor plants के फर्टिलाइजिंग शेड्यूल से बिल्कुल अलग है। तो आप समझ भी नहीं पाओगे कि आपने अच्छा फर्टिलाइज कर रहे हो लेकिन ये प्लांट ग्रोथ लेना बंद कर देगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जो है आप फर्टिलाइज़र को, न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ एक चीज़ समझ में रखना कि हर प्लांट्स का रूट बाउंड होने तक आपको इंतज़ार नहीं करना है। प्लांट वाइज वेरी कर वेरी करता है कि कौन प्लांट कितने जल्दी जो है पॉटिंग मिक्स से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करता है। अब दोस्तों थर्ड नंबर पे आता है लाइट। तो ये आप देख रहे हो, ये है मॉन्स्टेरा डेलिकोसा। तो इसका पत्ता जो ऐसे मुरझा हुआ है क्योंकि इसको लाइट थोड़ा कम मिला है। तो एक चीज़ ध्यान पे रखना, indoor plants को लाइट बिल्कुल कम लगता है, ऐसा कोई बात नहीं है, एक एक प्लांट का एक एक टाइप का लाइट लगता है। तो इसको मैं कुछ दिनों तक जो है और भी ज़्यादा शाइनी लाइट में प्लेस करूँगा तो इसका जो है ग्रोथ फिर से ठीक हो जाएगा। तो लाइट एक बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों प्लांट के ग्रोथ के लिए। तो हमेशा ध्यान पे रखना, लाइट आपको बहुत अच्छी तरीके से आपको प्लांट्स को देना है। और डायरेक्ट सनलाइट नहीं, लेकिन इनडायरेक्ट सनलाइट आपको हर indoor plant को ठीक तरीके से देना है।
अब दोस्तों चौथे नंबर पे आता है वाटरिंग। कि आप वाटरिंग कैसे कर रहे हो? तो पानी अगर ज़्यादा चला गया आपके प्लांट्स के पॉटिंग मिक्स में तो तब भी जो है आपके प्लांट्स का ग्रोथ कम हो सकता है। कॉन्टीन्यूसली अगर आप वाटरिंग ओवर वाटरिंग कर कर रहे हो तो इसका रूट सिस्टम ख़राब हो सकता है फंगस लगने के वजह से, और प्लांट बिल्कुल जो है रिटार्ड हो जाएगा, मतलब ये ग्रोथ लेना बिल्कुल बंद कर देगा और जो है पत्ते मुरझाए हुए लगेंगे। तो इसके वजह से दोस्तों हमेशा जो है ध्यान पे रखना कि वाटरिंग बहुत ठीक तरीके से आपके indoor plant को आपको करना है। जब भी लगे कि ऊपर के दो इंच या एक इंच जो है पॉटिंग मिक्स सूखा है तभी आपको वाटर करना है, नहीं तो नहीं। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्लांट का जो है वाटरिंग सिस्टम और watering schedule different different types के होता है। इसके लिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि कभी भी जो आप indoor plants खरीद रहे हो तो पहले से नॉलेज ले लो उस प्लांट्स को लेके, उसके बाद उसको ठीक तरह से रखो। तो दोस्तों वाटरिंग के ऊपर ज़रूर चेक रखना। अब दोस्तों फिफ्थ नंबर जो है वो है कि अंडर वाटरिंग। तो अंडर वाटरिंग अगर आप कर रहे हो तो उससे भी प्लांट को बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, प्लांट ठीक तरह से ग्रो नहीं करेगा। और ज़्यादा अंडर वाटर आपने कर दिया तो रूट ख़राब हो जाएगा, रूट जो है सूख जाएगा और उसके वजह से जो है प्लांट ग्रोथ लेना बंद कर देगा। और बहुत ज़्यादा अंडर वाटर आपने अगर कर रहे हो तो उसके वजह से प्लांट का डेथ भी हो सकता है। तो दोस्तों शेड्यूल मेंटेन करना है आपको। जब भी लगे कि मिट्टी थोड़ा सूख गया है, ऊपर ऊपर का जो एक इंच का मिट्टी भुरभुरी, बिल्कुल भुरभुरी लग रहा है, तो उस टाइम पे आपको ज़रूर वाटरिंग ठीक तरह से करना है। एक चीज़ ध्यान पे रखना है दोस्तों कि एक प्लांट का ओवरऑल अच्छा ग्रोथ के लिए सब कुछ वाटरिंग ठीक तरह से चाहिए, फर्टिलाइजिंग ठीक तरह से चाहिए, उसको लाइट ठीक तरह से चाहिए, सब कुछ अगर ठीक ठाक रहा तो कोई भी प्लांट, कोई भी indoor plant बहुत बेहतरीन ग्रोथ लेता है, ठीक है ना। अब दोस्तों लास्ट पॉइंट जो मैं बोलूँगा वो है क्या कि कीड़े मकोड़े और फंगल अटैक जो है इसके वजह से भी आपका प्लांट का ग्रोथ ठीक तरह से नहीं होता। तो आपको ये ध्यान पे रखना है कि मेनली जो है स्पाइडर माइट्स जो होते हैं तो उसके ऊपर ध्यान रखना है, क्योंकि indoor plants में स्पाइडर माइट्स का बहुत ज़्यादा अटैक होता है। इसके लिए ज़रूर आप अपने प्लांट्स को नीम ऑयल से हर हफ्ते एक बार ज़रूर स्प्रे करते रहिए। उसको कोई अगर कुछ हुआ भी नहीं है तो भी स्प्रे कीजिए फर्दर अटैक रोकने के लिए। और फंगस अगर प्रॉब्लम दिख रहा है आपको या अगर फंगस लगने का चांसेस से आप बचना चाहते हो तो ज़रूर जो है आपको 15 डेज़ के गैप में एंटी फंगल स्प्रे आपको करना है। और आप ये एंटी फंगल जो है पानी में मिला के आप जड़ों पे भी दे सकते हो, आपके प्लांट बहुत अच्छा ग्रोथ करेगा।
और दोस्तों लास्ट में आता है फर्टिलाइजिंग। तो कभी भी अपने प्लांट्स को फर्टिलाइज़ करना मत भूलिए। हमेशा जो है आपके पॉटिंग मिक्स में, आप जो पॉटिंग मिक्स दिए हो उसमें सब न्यूट्रिएंट्स नहीं रहता, प्लांट जो है एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एक सही शेड्यूल में अपने प्लांट्स को फर्टिलाइज़ करते रहिए।
तो दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। कोई भी क्वेश्चन हो दिल में तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं आंसर देता रहूँगा। नए हो अच्छा लगा वीडियो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना चैनल को। चलिए दोस्तों चलते हैं आज, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।